हेलो, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। स्वागत है आप सभी का मेरे channel Hindi study with Poonam पर। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। क्या आप KVS PRT teacher यानी केंद्रीय विद्यालय संगठन के प्राइमरी टीचर को एम कर रहे हैं? KVS PRT teacher बनना आपका सपना है तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो में केवीएस के एडवर्टीजमेंट से लेकर सिलेक्शन होने तक का पूरा प्रोसेस बताया गया है। एग्ज़ाम पैटर्न क्या होगा, पीआरटी की मोस्ट रिसेंट सिलेबस क्या है, आपकी योग्यता क्या होनी चाहिए, एज क्राइटेरिया क्या है, एज में रिलैक्सेशन कितना मिल सकता है, फीमेल कैंडिडेट को एज रिलैक्सेशन कितना मिल सकता है, इसके ए टू जेड संपूर्ण जानकारी दी गई है। आप किस तरह से स्ट्रैटेजी बनाकर फर्स्ट अटेम्प्ट में अपने एग्ज़ाम को क्लियर करके एक सेफ जोन में आ सकें और किन किन स्टेप से गुजर कर फाइनली आपको KVS PRT teacher का पोस्ट मिलने वाला है। तो आपको सिर्फ इन वीडियो, इस वीडियो को अंत तक ध्यानपूर्वक देखना है और इसमें बताई गई बातों पर काम करना है, तो आपका KVS PRT teacher बनने का सपना ज़रूर पूरा होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इसके सिलेक्शन प्रोसेस को देखते हैं कि इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। तो सबसे पहले आपका केवीएस का एडवर्टीज़मेंट आएगा। उसमें एडवर्टीज़मेंट में आपका टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज होंगी, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगी और सारी डिटेल्स होंगी। उसके बाद फिर आपका एप्लीकेशन फॉर्म होगा। एप्लीकेशन फॉर्म आपको फिलअप करना होगा। एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करने के बाद आपको अपने रिटन एग्ज़ाम का वेट करना होगा। फिर जब आप रिटन एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर लेते हैं तो आप इंटरव्यू के लिए तैयार हो जाते हैं। इंटरव्यू देने जाएंगे तो उसी टाइम पर आपका जो सारे डॉक्यूमेंट्स हैं उसको वेरीफाई किया जाएगा, उसका वेरिफिकेशन होगा। उसके बाद आपको रीजन अलॉटमेंट, अगर आप इंटरव्यू को पास कर लेते हैं तो आपका रीजन अलॉटमेंट होगा। केवीएस संगठन के अंतर्गत रीजन्स होते हैं, जैसे कि दिल्ली, कलकत्ता, और उस रीजन के एक रीजन के अंतर्गत बहुत सारे स्कूल्स होते हैं। तो सबसे पहले आपका रीजन अलॉटमेंट होगा, उसके बाद आपका स्कूल अलॉटमेंट होगा। स्कूल अलॉटमेंट होगा तो आपको वहाँ पर बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स बनाने होंगे और जब आप बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स बना लेंगे फिर उसके बाद आपको वहाँ पर खुद को रिप्रेजेंट करना होगा, वहाँ पर एक परफॉर्म देना होगा। उसके बाद आप रिप्रेजेंट कर लेते हैं तो आपका टीचिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। तो ये जो है आपका सिलेक्शन का पूरा प्रोसेस है, एडवर्टीजमेंट से लेकर टीचिंग करने तक का। अब हम देखते हैं आगे जो इसमें आ, सारा आ, जो स्टेप बताया गया है उसमें से जो रिटन एग्ज़ाम और इंटरव्यू एग्ज़ाम ये मेजर है, इस पे आपको अधिक ध्यान देना है। तो रिटन एग्ज़ाम जो है वो 150 मार्क्स का होता है और जो इंटरव्यू है वो 60 मार्क्स का होता है और इसमें कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होती है। तो जब आप यदि रिटन एग्ज़ाम को क्लियर कर लेते हैं और उसके बाद फिर आप जब इंटरव्यू को पास कर लेते हैं तो उसमें से 85 का वेटेज बनता है, दोनों में से एक में से 85 का वेटेज ले लिया जाता है और इंटरव्यू में से 15 का वेटेज ले लिया जाता है। और उसके बाद एक फाइनल कटअप बनता है जो आउट ऑफ हंड्रेड से आता है। और जो शुरू के पहले बच्चे होते हैं वैकेंसी में जितनी वैकेंसी आई रहती है तो स्टार्टिंग से पहले उतने वैकेंसी को वो स्टूडेंट्स को ले लेते हैं। तो इस तरह से इंटरव्यू का प्रोसेस जो है, रिटन एग्ज़ाम इंटरव्यू का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट होता है। अब हम देखते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगी। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगी, क्वालिफिकेशन क्या होगा आपका। तो आपको ट्वेल्थ पास होना है, ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ। उसके बाद आपका टू ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए आपके पास। उसके बाद आपका टू ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए। J B T, D L E D, D L E D, B T C और डी एड, ये आपका दो साल का डिप्लोमा होना चाहिए। या फिर आपने चार साल का इंटीग्रेट कोर्स किया हो, या फिर आपने बीएड की डिग्री ली हो। बीएड की डिग्री जो है दो साल की होनी चाहिए। ये लेकिन इसमें बीएड की डिग्री जिनके पास जो बीएड किए हैं उनको बाद में सिक्स मंथ का एक कोर्स करना होता है, जो कि आपके सिलेक्शन के दो साल पहले ब्रिज कोर्स करना होता है, सिक्स मंथ का रहता है, उसको आपको कंप्लीट करना होता है। तो ये है क्वालिफिकेशन आपकी, या तो आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए और पचास परसेंट मार्क्स के साथ, और जो आपके पास ये डिप्लोमा होनी चाहिए G B T, D L D, B T C, D Ed, या फिर इंटीग्रेट कोर्स होना चाहिए आपके पास चार साल का, या फिर आपके पास बी एड की डिग्री होनी चाहिए। अब आपकी एज क्राइटेरिया को देख लेते हैं। एज क्राइटेरिया क्या है? तो जो एज क्राइटेरिया है वो जनरल का थर्टी ईयर है, लेकिन जो O B C S T S C हैं उनको तीन साल का रिलैक्सेशन मिल जाता है, यानी कि थर्टी थ्री। यहाँ हम मेल की बात कर रहे हैं, मेल को अभी थर्टी थ्री ईयर मिल जाता है और एस सी एस टी को थर्टी फाइव ईयर का, यानी कि फाइव ईयर का रिलैक्सेशन मिलता है, तो थर्टी फाइव ईयर उनका एज लिमिट है। लेकिन फीमेल कैंडिडेट को क्या है कि और सब में टेन प्लस हो जाता है, यानी कि जो जनरल कैंडिडेट हैं उनको फोर्टी ईयर फोर्टी ईयर तक उनका एज लिमिट हो जाता है और जो ओबीसी कैंडिडेट हैं फीमेल कैंडिडेट उनको थर्टी थ्री में और टेन प्लस हो जाता है, यानी कि थर्टी थ्री उनका एज लिमिट हो जाता है। और जो S C S T candidate हैं फीमेल कैंडिडेट थर्टी फाइव, उनमें टेन प्लस होता है तो फोर्टी फाइव ईयर का उनको एज लिमिट होता है। तो इस तरह से फीमेल कैंडिडेट को इसमें और दस साल का रिलैक्सेशन मिल जाता है। अब हम एग्ज़ाम पैटर्न को देख लेते हैं कि एग्ज़ाम पैटर्न क्या होगा। तो एग्ज़ाम पैटर्न जो है वो दो भागों में डिवाइड होगा, पार्ट वन और पार्ट टू। पार्ट वन में दो आ, दो भाग हैं, एक जनरल इंग्लिश जो टेन मार्क्स का है और एक जनरल हिंदी जो भी टेन मार्क्स का है। पहले ये क्वालिफाइंग हुआ करता था, लेकिन अब ये क्वालिफाइंग नहीं होता है, इसके नंबर भी आपके मेरिट में ऐड होते हैं। पार्ट टू में जो है वो जीके और करंट अफेयर जो कि वो टेन मार्क्स के हैं, रीजनिंग एबिलिटी आएगी वो भी टेन मार्क्स की होगी, कंप्यूटर लिटरेसी टेन मार्क्स की होगी और जब पेडागॉजी आएगा वो ट्वेंटी मार्क्स का होगा, पेडागॉजी ट्वेंटी मार्क्स का होगा। उसके बाद आपका सब्जेक्ट कंसर्न एटी मार्क्स का होगा। तो इस तरह से आपका दो भागों में बटा होगा। General English, general Hindi part one में आएगा, पार्ट टू में टेन टेन मार्क्स के GK, current affairs, reasoning ability, computer literacy होगा, पेडागॉजी ट्वेंटी मार्क्स का होगा और सब्जेक्ट कंसर्न एटी मार्क्स का होगा। तो ये क्लियर हो गया। उसके बाद अब हम सिलेबस को देखते हैं कि इनका सिलेबस क्या है। तो इनका जो सिलेबस है, जो पार्ट वन में जनरल हिंदी और जनरल इंग्लिश है, पहले हम उसको देखते हैं। ये बिल्कुल ऑथेंटिक सिलेबस है, वेरीफाइड है, केवीएस की वेबसाइट से लिया गया है, तो आपकी इसके ऑथेंटिक के लिए निश्चिंत रहें आप। इस पूरा ये ऑथेंटिक है, वेरीफाइड है। तो जनरल इंग्लिश की हम बात करें कि जनरल इंग्लिश और जनरल हिंदी जो कि पार्ट वन में है, ये जनरल इंग्लिश और ये जनरल हिंदी, उसके बारे में हम देखते हैं उसका सिलेबस क्या है। तो जनरल हिंदी का सिलेबस है, इसमें आ, बहुत ही आ, जो बेसिक चीज़ें हैं वो सारी आएंगी, spelling error, filling the blanks, और जनरल हिंदी जो है उसका पर्यायवाची विलोम, ये सारे आप स्क्रीनशॉट ले ले सकते हैं इसका। रीजनिंग का है, रीजनिंग रीजनिंग में भी बहुत बेसिक से ही पूछे जाएंगे, बहुत टफ नहीं है, ये भी सब बेसिक से ही आएंगे। तो आप इन सब का आप स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा।
कंप्यूटर है, कंप्यूटर में भी hardware, software, M S Word, इसमें थोड़ा सा आप जो है जो प्रैक्टिकल करते हैं उसको भी थोड़ा आप देख लेंगे। और जैसे इंटरनेट है, concept, history, working environment, application, ये सारी चीज़ें, एम एस ऑफिस है, बेसिक से पूछी जाती है कंप्यूटर। तो उसके अलावा अब हम जो सब्जेक्ट की बात कर लेते हैं। सब्जेक्ट से पहले हम पेडागॉजी को देख लेते हैं। जो पेडागॉजी जो है उसमें आ, चार पार्ट हैं, childhood and development of children और एजुकेशन एंड करिकुलम, उसके बाद मेथडोलॉजी, उसके बाद diversity and gender inclusive education. तो ये चार पार्ट हैं पेडागॉजी के। तो ये आप देख, ये ये आपका सिलेबस है, इसके अंदर आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर देख सकते हैं। जो आपका अब सब्जेक्ट कंसर्न है उसमें जो हिंदी और इंग्लिश है, तो जो सब्जेक्ट कंसर्न का हिंदी इंग्लिश है वो थोड़ा सा टफ है जनरल इंग्लिश से। इसमें मेथड वगैरह भी आते हैं, इंग्लिश मेथड या हिंदी मेथड। तो आप अगर इसको पढ़ लेते हैं तो आपको उसके लिए अलग से नहीं पढ़ना पड़ेगा जनरल हिंदी इंग्लिश के लिए। आपका यहाँ पर भी हिंदी और इंग्लिश है, तो ये भी टेन टेन मार्क्स के आएंगे। तो यदि आप आप मान के चलिए कि आपका ट्वेंटी मार्क्स का आपका इंग्लिश आ जाएगा और ट्वेंटी मार्क्स का आपका हिंदी आ जाएगा, तो ये आपके ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स के आपके हो जाएंगे। अब उसके अलावा जनरल साइंस जो है ये भी ट्वेंटी मार्क्स का आएगा। General science general science twenty marks का होगा। जनरल साइंस में आ, आपका living world, human body, matter, concept of elements, और तीन भाग होंगे, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी। तीनों में से कुछ टॉपिक्स लिए गए हैं और उन टॉपिक्स को यहाँ पर KVS ने अच्छे से डिफाइन किया है। KVS का सिलेबस बहुत बड़ा है, विस्तृत है, लेकिन लिमिटेड है। उन्होंने डिफाइन कर दिया है कि इन इन टॉपिक से आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। मैथ का जो है नंबर सिस्टम और बेसिक जियोमेट्रिकल आइडियाज़ हैं, उसके अलावा और क्या टॉपिक्स हैं, पेरीमीटर्स हैं और वॉल्यूम। इन सब इन सबसे आपके चार टॉपिक के इन सबसे भी मैथ में आपका मैथ का सिलेबस थोड़ा बड़ा है और मैथ में प्रैक्टिस की भी ज़रूरत पड़ती है, तो इसमें आपको थोड़ा टाइम तो देना पड़ेगा, लेकिन ये भी ट्वेंटी मार्क्स का है। उसके बाद जो ईवीएस है, ईवीएस भी ट्वेंटी मार्क्स का है। ईवीएस में सारा कुछ आ जाएगा, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमी, पॉलिटी, सारा कुछ आ जाएगा। तो इसका भी तो सिलेबस है ज़्यादा, लेकिन आपको पढ़ना तो पड़ेगा।
उसके बाद आपका जो जीके और करंट अफेयर आता है, वो भी टेन मार्क्स का रहता है उसमें। तो जो जीके जीके में आपको बहुत अधिक टाइम नहीं देना है, क्योंकि उसका सिलेबस जो है बहुत अधिक बड़ा है। तो आप अगर उसमें टाइम देंगे तो आपका बहुत ही टाइम चला जाएगा। इसलिए आपको करंट अफेयर्स को थोड़ा ज़्यादा देखना है, क्योंकि मान लीजिए पाँच छः क्वेश्चंस जीके के आते हैं, तीन चार क्वेश्चंस जो हैं करंट अफेयर्स के आते हैं। तो करंट अफेयर्स को आपको ज़्यादा फोकस करना है। एग्ज़ाम से पहले जो चार पाँच महीने के जो करंट अफेयर हैं उनको देखना है और उनको तैयार करना है। और बाकी आपको इन सब चीज़ों जो टेन टेन मार्क्स के बाकी सारी चीज़ें हैं, जैसे पेडागोजी है वो ट्वेंटी मार्क्स का है, तो उसको उसमें चार टॉपिक्स हैं, तो आप अगर उसको तैयार कर लेते हैं तो आप मान के चलिए आप एटीन मार्क्स आप बना सकते हैं, स्कोर कर सकते हैं। उसके अलावा जो टेन टेन मार्क्स के हैं उसमें भी बहुत ही बेसिक सा पूछा जाता है, हिंदी, इंग्लिश और कंप्यूटर, तो उसको अगर तैयार कर लेते हैं तो भी आपका अच्छा मेरिट के टाइम पे अच्छा स्कोर बन सकता है। अब सिलेबस तो इतना लेंथी है, लेकिन अब इसको पढ़ना कैसे है, आप किस तरह से स्ट्रेटजी बनाएं, किस तरह से पढ़ें ताकि आप एक सेफ जोन में आ सकें। तो सबसे पहले तो आपको जो प्रीवियस ईयर है उसके पेपर को देखना है। उसके बाद आपको जो बेसिक थ्योरी है उसको देखना है। आप बेसिक थ्योरी पढ़ने के लिए आप आ, का जो बुक आती है ना six to ten N C E R T की, मैं सब्जेक्ट की बात कर रही हूँ, तो जो बुक्स आती है आप उस बुक से पढ़ सकते हैं या फिर आप एलेवेंथ की बुक से पढ़ सकते हैं। बेसिक थ्योरी को आप पढ़ लीजिए। उसके अलावा उससे जो कनेक्टेड टॉपिक्स हैं, जो टॉपिक्स कनेक्टेड हैं और जो आपके सिलेबस में हैं, सारा एलेवेंथ की बुक नहीं पढ़नी है, सारा साइंस, सारा हिस्ट्री, सारा सारा कुछ नहीं पढ़ना है। जो आपके सिलेबस में दिया गया है उन्हीं टॉपिक्स को पढ़ना है और उनको तैयार करना है। और जो हिंदी इंग्लिश जो टेन टेन मार्क्स के हैं उनके लिए आप के वी एस के बेस पे जो कोई भी बुक्स आती होगी, आप जो जो आपको बुक्स अच्छी लगे आप उन बुक्स को लेकर उन बुक्स से पढ़ सकते हैं। उसके अलावा फिर आप आपको जो सोर्सेज हैं कि आप किन किन सोर्सेज से पढ़ें। आप अगर सेल्फ स्टडी करना चाहें तो ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप सेल्फ स्टडी नहीं करना चाहते हैं, आपको जिसमें सुविधा मिले तो आप कोई कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन उसके अलावा आपको बुक्स से तो पढ़नी पड़ेगी। एन सी ई आर टी की बुक्स से आप पढ़िए, सबसे बेस्ट रहेगा। कोर्सेज जो हैं आप ऑफलाइन ले सकते हैं, ऑनलाइन ले सकते हैं, या आप आप पे डिपेंड करता है आपको जैसे अच्छा लगे। ऑनलाइन कोर्सेज लेना है ऑनलाइन लीजिए, ऑफलाइन लेना है ऑनलाइन लीजिए। उसके बाद आपको जो आपके स्ट्रॉन्ग एरिया हैं या फिर जो वीक एरिया है उसको आपको देखना है। जो वीक एरिया है उस पर आपको थोड़ा ज़्यादा काम करना है, उस पर मेहनत करना है और उसको अच्छा करना है। फिर आपको जो कंसिस्टेंसी है उसको बना के रखना है।
अभी ऐसा नहीं कि आपने एक दिन जो है आठ घंटे पढ़ाई कर ली, दूसरे दिन जो आपने दो घंटे पढ़ाई की, तीसरे दिन आपने पढ़ी ही नहीं, तो इस तरह से आपको नहीं करना है। आप अपनी कैपेबिलिटी के अनुसार, अपनी क्षमता के अनुसार एक टाइम बना लीजिए कि आपको चार घंटे पढ़ना है, पाँच घंटे पढ़ना है, छः घंटे पढ़ना है, जितनी आपकी कैपेबिलिटी है, जितनी इच्छा है, और आप डेली उतने घंटा पढ़िए। और उसके बाद आप एम सी क्यूज़ दीजिए, मॉक टेस्ट दीजिए, एम सी क्यूज़ वगैरह दीजिए। और एम सी क्यूज़ देते समय आपको जो टॉपिक लगे कि ये टॉपिक जहाँ आप फंस रहे हैं, आपको क्लियर नहीं हो पा रहा है, तो आप वहाँ पर क्लियर करते जाइए। और आपने पहले थ्योरी पढ़ी होगी और आपने उससे रिलेटेड टॉपिक भी पढ़ी होगी, तो आपको एक हद तक आपका एक, आपने एक अच्छा खासा जो पकड़ बनाई लिया होगा। आप एम सी क्यूज़ को लगाएंगे तो आपको इजी लगेगा, लेकिन आप अगर आपको जहाँ पर भी लगे कि आपको क्वेश्चन नहीं आ रहा, तो उस टॉपिक को आप दोबारा पढ़िए, दोबारा समझिए और उसको क्लियर करिए। और उसके अलावा फिर आप रिवीजन करते रहिए, आपने जो भी पढ़ा है पहले उसको आप रिवीजन करिए, ताकि आप उसमें उसको भूलें नहीं, उसको अच्छे से याद रखें और बार-बार रिवीजन करते रहिए। वीक में एक बार तो आप रिवीजन ज़रूर करिए। तो इस तरह से आप जो करते हैं तो जो KVS का जो सिलेबस है वो बहुत अधिक विस्तृत है और लेकिन लिमिटेड है। आपको पता है कि इन टॉपिक से आएंगे, तो अगर टॉपिक नहीं पता होती तो दिक्कत होती, लेकिन आपको पता है। तो यदि आप सीरियस कैंडिडेट हैं और आपने टॉपिक को अच्छे से क्लियर किया तो आप 120 मार्क्स जो हैं बहुत अच्छा से आसानी से ला सकते हैं, क्योंकि यहीं पर आपको जो रिटर्न है वो आपके हाथ में, आप यहाँ पर लाते हैं, थोड़ी मेहनत कर लेते हैं, आप अच्छा स्कोर कर, कर लेते हैं, तो आप 120 मार्क्स कर लेते हैं ना, तो आपको फिर कोई भी नहीं रोक सकता आपके सिलेक्शन से। ठीक है, तो ये आ, सारी चीज़ें हैं और यदि आप इस पे काम करते हैं तो फिर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखें।